नमस्कार, महाकुंडलिनी योग में फिर सभी का स्वागत है। आज आत्माओं के एक विशेष वर्गीकरण पर हम चर्चा कर रहे हैं। कई तरह की आत्माएँ होती हैं। आत्मा मूल रूप से ज्योति रूप में तत्व से सब बराबर हैं, समान हैं, परंतु जब इस संसार में सब कनेक्ट होते हैं तो चींटी से लेकर हाथी तक मनुष्यों में भी जो वर्गीकरण है क्षमता के हिसाब से, अपनी शक्तियों के हिसाब से, अपनी पावर के हिसाब से वो वर्गीकरण हो सकता है। परंतु वो वर्गीकरण पार्थिव चेतना का, पार्थिव शरीर का है, परंतु उसके पीछे यदि चित्त की क्षमता अगर नहीं जुड़ेगी तो वो क्षमता और वो वर्गीकरण नहीं बनता है। तो सोल्स, आत्माएँ मूल रूप से चित्त से परे हैं। चित्त जो हमारा जन्म जन्मांतर का जो स्मृति कोश है, जहाँ पर हमारी सारी जन्मों की इच्छाएँ, अनुभव एक जगह पर स्टोर्ड है, सुरक्षित हैं। सुरक्षित इसलिए कि आत्मा उन्हें चाहती है, उनके पी-, पीछे और उनके ऊपर चेतन शक्ति का प्रभाव है। चेतन शक्ति का आकर्षण कह लीजिए, चेतन शक्ति की शक्ति कह लीजिए, जिसके वशीभूत वो चित्त से बंधा हुआ है। और चित्त के साथ ही आत्म तत्व, मन, बुद्धि, अहंकार और पांच एलिमेंट्स जो हैं, अग्नि, जल, वायु, आकाश और पृथ्वी, इनकी प्राण ऊर्जाओं के साथ बंधा हुआ है। अष्टधा प्रकृति इसी का नाम है कि जिसमें पांच तत्व और मन, बुद्धि और अहंकार, ये तीन ज्योतियां भी सम्मिलित होती हैं और इनके वश में चित्त आ जाता है। चित्त का अर्थात हमारा जो अब तक का इकट्ठा किया हुआ अनुभव है, जिस चित्त के माध्यम से हम संसार को देखते हुए, भोगते हुए, समझते हुए, ज्ञान लेते हुए उसे सुरक्षित रखते हैं। कल हमने क्या देखा, कल क्या अनुभव किया, वो सब सुरक्षित है। उसी स्मृति के आधार पर हम किसी को पहचानते हैं, उसी स्मृति के आधार पर ही हम आगे काम करते हैं। ये जो पहचान के लिए स्मृति कोश है, ये प्रकृति द्वारा यानी आदिशक्ति द्वारा ही निर्मित है। मन भी उसके द्वारा, बुद्धि भी, अहंकार भी और ये फाइव एलिमेंट्स भी उसी के द्वारा। आज जो चर्चा हम कर रहे हैं मुख्य रूप से वो है आत्मा का वर्गीकरण। पार्थिव जगत की इस यात्रा में, इस शरीर की यात्रा में अगर पूर्ण आयु व्यक्ति भोगता है तो पार्थिव शरीर की एक अपनी यात्रा है, जिसको हम जन्म जन्मांतर की आत्मा की चित्त की अवस्थाओं से और उसकी शक्तियों से, आत्मिक शक्तियों से, आत्मिक ऊर्जाओं से भी हम उसको वर्गीकरण कर सकते हैं। आज सबसे पहले शिशु अवस्था, जैसे व्यक्ति जन्म लेता है तो शिशु अवस्था को प्राप्त होता है, ऐसे इस संसार में आत्माएँ शिशु अवस्था में भी रहती हैं आजीवन। निर्भर करता है बहुत सारी बातों पर। आजीवन का अर्थ यह है कि उनका मूलभूत जो ढांचा है जीने का, वो वैसे ही है जैसे छोटे से शिशु को जब पैदा होता है तब उसको माता-पिता और बड़े बुजुर्ग उसको पालते हैं, उसका ख्याल रखते हैं। अर्थात ये जो संसार है, ये जो प्रकृति है, जब जन्म देती है तो उसको सुरक्षित रखने का, संरक्षित रखने का, उसे पालन पोषण का भी इसके अंदर गुण होते हैं, वो व्यवस्था होती है। जैसे हम आदिवासी वनवासी लोग देखते हैं कि वो प्राकृतिक वातावरण में रहते हैं, प्रकृति उन्हें वो सब कुछ उपलब्ध कराती है जिससे उनका निर्वाह हो, जिससे उनका जीवन चले, जिनका उनका शरीर की यात्रा और शरीर के साथ जो जीवन के अनुभव हैं वो भी चलते रहें, परंतु वो मूलभूत प्रकृति की जो स्वाभाविक अवस्था है उस पर निर्भर करते हैं। प्रकृति उनका संरक्षण करती है। वहाँ कोई डॉक्टर नहीं होते, वहाँ कोई हॉस्पिटल नहीं होते बड़े-बड़े, वो चिकित्सा करते हैं जड़ी बूटियों के द्वारा, वो ज्ञान है उन्हें, वो सर्वाइवल भी करते हैं। बहुत बड़ी फैक्ट्रियाँ नहीं लगी हैं, बहुत बड़े कारखाने नहीं चल रहे हैं, बहुत बड़ी मॉल, बहुत बड़े एजुकेशन सिस्टम नहीं है, परंतु सिस्टम में उनका अपना एक सिस्टम है जिसमें वो सर्वाइव करते हैं। वो शैशव अवस्था में, प्रकृति की शैशव अवस्था में ज्ञान भले ही उनका एक सीमित अवस्था में हो, उससे अधिक उनको दरकार नहीं होती। ऐसे शिशु को फीडिंग चाहिए होती है, वो उस अवस्था में रहते हैं। ये शरीर शैशव अवस्था के बाद जब बाल अवस्था में होता है तो उसके अंदर थोड़ी सी चेतना विकसित होती है, वो थोड़ा सा समझदार होता है, वो खुद चलना शुरू करता है, खेलता है, गिरता है, फिर खड़ा होता है, चीज़ों को समझता है, लर्निंग उसकी हैबिट में और विकास होता है और सीखता है और सीखता है, वो ग्रोथ होता है। वो एक तरह से उदयमान होकर वो संसार को समझने लगता है और आगे बढ़ता है, उसके अंदर नई नई इच्छाएं आती हैं। तो ये पार्थिव जगत की इस यात्रा में बाल अवस्था में उसे थोड़ा सा फॉलो करना पड़ता है। किसका? उन बड़े लोगों का, उन अनुभवी लोगों का, जिससे आगे की यात्रा उसकी सुखद हो और उसको ज्ञान अर्जित करने में, एक्सपीरियंस करने में उसे सुविधा हो। तो बाल अवस्था में जो सोल्स हमारी होती हैं वो क्या करती हैं? वो फॉलो करती हैं किसी बड़े संगठन में, यानी किसी बड़े उद्योग में अगर वो काम कर रहा है तो वो बॉस नहीं होगी, वो एम्प्लॉय होगा, वो काम को सीखेगा, एक्सपीरियंस करेगा।
उसके अंदर इतनी क्षमता नहीं होगी वो लीडरशिप, उसके अंदर वो क्वालिटी आए, वो इंडिपेंडेंटली काम कर सके, उसे किसी को फॉलो करना पड़ेगा। पॉलिटिकल पावर में अगर वो जाना चाहता है, संगठन में जाना चाहता है, तो वो किसी न किसी विचारधारा का फॉलोवर होगा, समर्थक होगा। इसके साथ वो किसी नेता का भी समर्थक होगा। खुद इंडिपेंडेंट वो लीडर नहीं होगा, परंतु वो उस लीडर का, उस नेतृत्व करने वाले व्यक्ति का समर्थक होगा या किसी खास विचारधारा का वो समर्थक होगा, फॉलो करेगा। यानी वो अभी चाइल्ड स्टेज पर है, अभी बाल अवस्था में है, वो इतना विकसित नहीं है कि अपने अंदर एक नई विचारधारा या एक स्वतंत्र विचारधारा को विकसित कर सके और उसको अपनी पहचान बना सके। अभी वो दूसरी विचारधारा पर निर्भर है। इसका ये अर्थ नहीं कि कोई सनातन वैदिक संस्कृति का फॉलोवर्स हो तो वो बाल अवस्था में है, परंतु इस सनातन सागर में भी विभिन्न संप्रदाय हैं, विभिन्न विचारधाराओं की संभावनाएं यहाँ रहती हैं, विभिन्न प्रकार की अनुभूतियाँ, विभिन्न प्रकार के विज्ञान की खोज के अवसर यहाँ रहते हैं। व्यक्ति जब अपने दर्शन में कुछ नया खोज लेता है या कुछ विस्मृत किया हुआ, कुछ परंपरागत जो ज्ञान है उसको खोज लेता है, जो विस्मृत हो चुका है, विलुप्त हो चुका है, तो भी उसकी आइडेंटिटी लीडरशिप में आती है और वो कुछ नया अपनी विद्वत्ता के कारण कुछ नया समाज को दे सकता है और वो स्वतंत्र रूप से अपनी आजीविका, अपने विचारधारा रखता है। इस अवस्था के बाद युवा अवस्था, युवा अवस्था में निश्चित रूप से जब बाल अवस्था में किसी को फॉलो कर रहा है, उसके बाद उसके आत्मबल इतना बढ़ता है कि अब वो युवा हो चुका है, अब वो सेल्फ जनरेट है, अब वो कमा रहा है। इसको और थोड़ा सा समझ सकते हैं कि आत्माओं की कैटेगरी में जो किसी भी छोटे संगठन का भी कॉर्पोरेट लेवल पे भी जो लीडर हैं, जो पॉलिटिकल पार्टी में भी लीडर्स हैं, लीडर्स का अर्थ अगर बड़ा संगठन है, राष्ट्रीय स्तर का संगठन है, तो राज्य स्तर में वो लीडरशिप पैदा हो जाती है, उसके अंदर वो गुण आ जाते हैं। आगे वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अगर संगठन काम करता है तो वो एक बड़ी कैटेगरी मानी जाएगी, उसी रेंज में अपर लेवल, उच्च अवस्था। युवा अवस्था में जो सोल्स होती हैं, चाहे वो पूर्व जन्म से हो, चाहे वो इस जन्म में अपने आप को इतना विकसित कर लें, इतना अपनी क्षमताओं को भीतर से बाहर निकाल लें, या इतनी ब्लेसिंग ले लें, इतना कुछ सीख लें, इतना अनुभव कर लें, तो वो उस अवस्था में प्राप्त हो सकते हैं। युवा अवस्था, ये आत्मा की युवा अवस्था है। इसके बाद युवा वृद्ध अवस्था, न वृद्ध न युवा, ये वृद्ध अवस्था क्या है? युवा वृद्ध अवस्था, इसमें एक अलग तरह का अनुभव होता है। इसमें मैं अहंकार धीरे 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 शांत होने लगता है। उसे लीडरशिप में उतना मज़ा नहीं आता जितना इस लीडरशिप के पीछे एक अनुभव, जो उसका अनुभव होता है कि मैं शासन करने के लिए नहीं, मैं दूसरों में नेतृत्व क्षमता पैदा करने के लिए हूँ। मैं चाहता हूँ कि जो मुझे फॉलो करें वो भी मेरा अनुसरण करें और उनके अंदर भी नेतृत्व करने की क्षमता पैदा हो। तो वो युवा वृद्ध अवस्था है। जैसे एक कंपनी में एक बॉस, वो चाहता है कि उसके अधीनस्थ काम करने वाले समय आने पर उसका दायित्व संभाल सके। ऐसे ही राजनीतिक संगठनों में, सामाजिक संगठनों में और धार्मिक संगठनों में भी उत्तराधिकारी की जब व्यक्ति तलाश करता है, जब उसे लगता है कि मैंने जितना भोगना था, यश, लोकेषणा, वित्तेषणा और शिष्यों का जितना भी, जो भी उसकी कामना थी पूर्ण हो रही है, लगभग लगभग शांत, और मुझे भविष्य में मैं चाहता हूं कि चाहे वो मेरा पुत्र हो, चाहे मेरा शिष्य हो या कोई योग्य व्यक्ति हो, इसको रिप्लेस करे। तो जब ये भाव आने लगता है, जब उस पद, उस के प्रति थोड़ा सा ममत्व और माया का प्रभाव कम होता है, वो जब देना चाहता है, तब वह है अवस्था युवा वृद्ध अवस्था है। इसके बाद पार्थिव शरीर में लगभग ये अवस्था पचास और साठ के बीच में ये अवस्था आती है, जब वो अपने उत्तराधिकार को खोजता है, उसे देना चाहता है, उसे देने में सुखद एक शांति का अनुभव होता है, तब ये युवा वृद्ध अवस्था है। इसके बाद वृद्ध अवस्था है जब वो पूरी तरह से ये स्वीकार कर लेता है कि अब वो आगे उतनी क्षमता से कार्य नहीं कर सकता, अब वो केवल मार्गदर्शन दे सकता है। मार्गदर्शन ये जीवन में सबसे बड़ा एक पड़ाव है, जब उसे लगता है कि शरीर से वो उतना कार्य नहीं कर सकता जितना वो मस्तिष्क से और अपने अनुभव से, सलाह से वो लोगों का मार्गदर्शन कर सकता है। जब आत्मा इस अवस्था में या जीवन इस अवस्था में आता है तो ये वृद्ध अवस्था है, वो ज्ञान की वृद्ध अवस्था होती है। ज्ञान से ही व्यक्ति वृद्ध होता है, ज्ञान से ही वो अपने अनुभव से ही संसार का और समाज का, अपने परिवार का, अपने मित्रों का, अपने अधीनस्थ जो भी व्यक्ति हैं उनका मार्गदर्शन करता है। कहीं पे भी ये चीज़ होती है। इस अवस्था में आत्मा वृद्ध अवस्था को प्राप्त करती है। वृद्ध ज्ञान में वृद्ध है, ये एक अलग तरह की मैच्योर्ड सोल है, इसे ओल्ड सोल भी कहा जाता है। इसके उपरांत मोक्ष अवस्था है। मोक्ष अवस्था उन आत्माओं की है जे जो संसार के दायित्वों से पूर्णतः मुक्त हो चुके हैं, जिन्हें अब अपना अनुभव थोपने या उनको मार्गदर्शन प्रेरणा देने की भी कामना नहीं रहती है, यानी स्वप्रेरणा से वो मार्गदर्शन नहीं देते हैं। कोई व्यक्ति बहुत आवश्यक हो जाए, उनकी शरण में आए, तभी वो ज्ञान आगे डिलीवर करते हैं।
जब उन्हें लगता है कि कोई हमें पूछेगा तब हम उत्तर देंगे, तब तक वो शांत है। उन्हें ज़बरदस्ती किसी मामले में पड़ने की आवश्यकता नहीं है। उन्हें लगता है कि उनके अधीनस्थ लोग काम कर रहे हैं, अपने अनुभव से वो कार्य कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, उन्हें बढ़ने दिया जाए। जब उन्हें हाँ जब उन्हें लगे कि उनको उनकी आवश्यकता है तो वो आते हैं, पूछते हैं, तब वो ज्ञान देते हैं। ऐसे ही कहीं सिद्ध संत लोग बहुत अधिक शांत अवस्था में रहते हैं और शांत अवस्था में उनके अपने अनुभव होते हैं। जब कोई व्यक्ति उनकी सेवा करता है, उनके निकट जाता है, उनसे निवेदन करता है, तभी वो उसका रहस्य प्रकट करते हैं। ये बहुत ही एक अलग तरह की मैच्योर्ड अवस्था है, मोक्ष अवस्था है, जब वो इन चीज़ों से, इन द्वंद्वों से मुक्त हो जाते हैं, बड़े आनंद में रहते हैं। इस मोक्ष अवस्था में भी आत्माएँ जन्म लेती हैं, क्योंकि पार्थिव जगत में ये यात्रा पचहत्तर के बाद अब शुरू होती है, प्रारंभ होती है। पचहत्तर से सौ वर्ष तक संन्यास का जो आश्रम है वो पूरी तरह से संन्यास्त हो जाता है, पूरी तरह से वैरागी हो जाता है और पूरी तरह से आनंदमय हो जाता है। उसे न कुछ पाने की इच्छा होती है, न कुछ खोने का डर होता है। उस अवस्था में मोक्ष अवस्था कहलाती है। जो आत्माएँ इस मोक्ष अवस्था में शरीर का त्याग करती हैं, निसंदेह अगर किसी कार्मिक बंधन के कारण, किसी कार्मिक इच्छा के कारण जो न संचित कर रखे दोबारा से पुनः उनका अगर जन्म होता है तो वो फिर बाल अवस्था में पार्थिव जगत में आती हैं। बाल रूप में कुछ समय जरूर रहता है, क्योंकि पार्थिव चेतना का अपना प्रभाव होता है, वो बाल अवस्था रहती है, वो चंचलता चपलता स्वाभाविक रूप से रहती है, परंतु एक समय के बाद अनुकूल दशा आने पर वो बाल अवस्था, वो चंचलता चपलता शांत हो जाती है। उसके अंदर पूर्व अर्जित संस्कार, पूर्व अर्जित मोक्ष भाव, शांत भाव और वो प्रतिभा प्रकट होने लगती है। इसी मोक्ष अवस्था में वो व्यक्ति जीता है और आगे बढ़कर, जिसे हम कहते हैं इस मोक्ष अवस्था के बाद अगर व्यक्ति आध्यात्मिक क्षेत्र में है, धार्मिक क्षेत्र में है, वैदिक परंपराओं में है, तो निसंदेह व्यक्ति ऋषि पद को प्राप्त होता है। वो महान योगी या तपस्वी योगी, उस कैटेगरी में वो व्यक्ति प्रवेश करता है। इसके अतिरिक्त व्यक्ति यदि चाहे कि हम अपने इस जीवन में शिशु अवस्था से लेकर मोक्ष अवस्था में ये यात्रा एक ही जन्म में पूरी करें, तो इसके लिए कठोर तप, कठोर अनुभव और बहुत अनुशासित जीवन की आवश्यकता होती है। इसके अतिरिक्त उसे किसी महापुरुष, किसी संत, किसी गुरु और अच्छे बड़े बुजुर्ग जो उनके परिवार के हैं, उनकी ब्लेसिंग, उनके आशीर्वाद की आवश्यकता होती है। इसके बिना जीवन की इतनी बड़ी अवस्था एक जन्म में संभव नहीं है। इसके लिए तप, समर्पण, सेवा, भक्ति, ये सब आवश्यक है। अनुशासित जीवन आवश्यक है। बिना अनुशासन के व्यक्ति आत्म पर विजय प्राप्त नहीं करता, आत्मा की उस चित्त की उस ज्ञान और मोक्ष अवस्था को प्राप्त नहीं होता। इसके ऊपर जो अवस्थाएँ हैं, बार-बार व्यक्ति ऋषि पद को, बार-बार योग तत्व को व्यक्ति अभ्यास करते हुए उस चित्त को इतना संयमित, इतना शक्तिशाली, इतना दैव्य शक्तियों से युक्त बना लेता है, उसके उपरांत ही वो आप्त पुरुषों की श्रेणी में जाता है। आप्त पुरुष वो हैं जो जन्म लेते हैं तो किसी उद्देश्य से, जिसमें मानवता का हित हो, जिसमें मानव आध्यात्मिक जगत पे, आध्यात्मिक पद पर, आध्यात्मिक वातावरण में अपने को तैयार कर सके, अपने को वहाँ से ऊपर की यात्रा की ओर ले जा सके, जिससे मैं ये पार्थिव जगत बहुत तुच्छ और क्षणिक उसे अनुभव होता है और इसके ऊपर की शक्तियों के साथ उसे ये लगता है कि वो यात्रा, वो लोक ही उसके जीवन का अंतिम और एक तरह से आध्यात्मिक जीवन का प्रारंभ है, क्योंकि उसके आगे की यात्रा बड़ी रहस्यमय है, सबके अपने अपने अनुभव हैं। इस पार्थिव जगत में सभी की यात्रा पूर्ण हो, सभी शैशव अवस्था से मोक्ष आनंद की अवस्था को प्राप्त करें।